वजन पर काबू रखने के लिए रोज पीना चाहिए इतना पानी, पढ़ें पूरी खबर सहतमंद जीवन और सही पाचन क्रिया के लिए परियाप्त पानी पीना बहुत जरूरी है विशेशग्ये बताते हैं कि पानी की सहायता से आप अपने वजन को नियंत्रित रख सकते हैं पानी की सहायता से कैसे अपने वजन पर रखें काबू जानकारी देता आलेक मोटापा एक बड़ी स्वास्त समस्या है इसका संबंद आपको लगने वाली भुक और मेटाबॉलिज्म यानी चयाप चेक एक ऐसी रासायनिक और शारीरिक प्रतिक्रिया है जो किसी भी जीव या प्राणी को अपने जीवन को स्वस्त बनाय रखने में सहायता करती है से है यह कार्डियो वस्कुलर गड़बरियों टाइप दो डाइबिटीज, आथ्राइटिस, कुछ की स्म के कैंसर से भी जुड़ा हुआ है इसलिए मोटा पा बेहर नुकसान दे हो सकता है पानी के फायदों को नजरंदाज नहीं करना चाहिए वजन कम करने में पानी पीना काफी मददगार होता है हाला कि उपचार शुरू करने से पहले आपको इसके लिए उप्योक्त लक्षेत तरे करना चाहिए यूट्रीशनल तेरेपी, व्यवहार संबंधी अध्ययन और शारीरिक गत्विध्या प्रभावी धंग से वजन कम करने के तरीके हैं खुद को रखे हाइडरेटेड पानी पीने से शरी में मौझूद नुकसान देह चीज़ें पानी के साथ बहकर निकल जाती हैं और पाचन परनाली तथा मानसा पेशियों का कामकाज बेहतर होता है इसलिए पानी पीकर अपने शरीर से नुकसान देह चीज़ों को बाहर कर दें इसके लिए रोज 10 गिलास तक पानी पीने की आदट डालें भले ही कुछ लोगों के लिए शुरू में यह मुश्किल होगा पर यह एक अच्छी आदत है और इसे व्यवार में लाना चाहिए आप घर में हों, दफ्तर में या कही निकल रहे हों पानी की बोतल साथ रखें ज्यादा कैलरी वाले पे की खपत कम करने के लिए पानी पीएं इससे आपका वजन नहीं बढ़ेगा शीतल पे में मीठा और अन्यनुकसान देह पदार्थ होते हैं जो प्यास बुझाने की आर में आपके शरीर का वजन बढ़ा देते हैं अगर आपको साधा पानी हमेशा पसंद नहीं आता है तो आप कैलरी मुख फ्लेवर पानी आज मा सकते हैं नारियल पानी पी सकते हैं खाने से पहले पानी खाने से पहले पानी पीने से मनुष्य भोजन से जो उर्जा प्राप्त करता है उसमें भारी कमी आती है Institute of Medicine द्वारा विक्सित इडिक्वेट इनटेक AI के मताबिक परियाप्त मात्रा में पानी पीने और खाद्य पदार्थों में पानी होने से वर्जन कम करने के प्रयास में सफलता मिलती है यह संभव है क्योंकि पानी से कुल एनरजी इनटेक कम होता है इससे मेटाबॉलिज्म को बढ़ावा मिलता है पानी पीना याद दिलाने के लिए अल्लार्म लगाए पीने के पानी में वर्दी का संबन समय के साथ शरीर के वर्जन में अच्छी खासी कमी से रहा है एक अध्ययन में पाया गया कि शारीरिक गतिविद्यों और फल वसबजियों का सेवन वर्जन कम करने का प्रभावी तरीका है इसके लिए अपने वुज़न पर नियमे तूप से नजर रखे पानी की मात्रा बढ़ाने पर भी अगर रोज नजर रखी जाए तो अत्रिक्त लाब हो सकता है भूख कम करने के लिए पानी पीए भूख और प्यास की विवस्था अलग अलग होती है और इनके नियंत्रन की विवस्था भी अलग है पर अक्सर पानी भूख को कम करने का काम प्राक्रितिक और पर करता है और पानी पीने के बाद आपको भूख कम महसूस होती है पानी पीने से आपका मन भर जाता है और भूग कम होती है इससे आप भूजन कम करते हैं जिसका असर वर्जन पर दिखता है वर्जन कम करने के लिए पीने के पानी के तापमान का अधियान किया जा चुका है सुबह में एक गिलास गुनगुना पानी पीने से शरीर का तापमान बढ़ता है और मेटाबॉलिक रेट को रफ्तार मिलती है इससे ज्यादा कैलरी जलती है सुबह खाली पेट गुनगुना पानी पिए गुनगुना पानी विर्जन कम करने की गती बढ़ाने में सहायता कर सकता है इसका कारण यह है कि हमारा शरीर गुनगुने पानी का तापमान कम करके उसे शरीर के तापमान के बराबर करने के लिए काम करता है इस प्रक्रिया में कुछ क्यलरी खर्च हो सकती है